एक बार ग्लोबल पिक्चर को टच कर लेते क्योंकि हमारे बाजार में तो और बड़ा एक्शन था जिस पर और डिटेल में चर्चा करनी है। बट ग्लोबल मार्केट्स भी एक बार फिर से सपोर्टिव एक्शन में देखे। कल एक बड़ी डील की वजह से हमारे बाजार में एक्शन था और वैसे ही कुछ हमने देखा यूएस में भी होते हुए देखा।
हम्म।
27 परसेंट सर एक लार्ज कैप शेयर, हम तो 10-12 परसेंट एचडीएफसी पर खुश रहे थे, ये तो 27 परसेंट कल भागा है सर।
बिल्कुल, Twitter पर जो एक्शन हुआ है वो जबरदस्त हुआ है, इसमें कोई डाउट नहीं। और जो मोमेंट शायद हमारे लिए था एचडीएफसी और एचडीएफसी बैंक के मर्जर का, कमोबेश उस तरह का मोमेंटम आप मोमेंट कह सकते हैं जो Twitter में देखने को मिला जब ये खबरें आई कि Elon Musk साहब जो Tesla के ऑनर हैं, उन्होंने लगभग लगभग 10 प्रतिशत हिस्सेदारी Twitter में खरीद ली है और अब वो सबसे बड़े शेयर होल्डर हो चुके हैं।
जी।
नौ सवा नौ परसेंट हिस्सेदारी उन्होंने खरीदी है। इस खबर के दम पर Twitter का Stock तो उछला ही, उसने पूरे नैस्डैक को अपने साथ में लिया।
बिल्कुल।
ज्यादातर टेक्नोलॉजी stocks उन, उसी के दम पर भागते हुए नजर आए। इंटरेस्टिंग है, ट्रंप साहब के करीबी माने जाते थे और Twitter का भरपूर इस्तेमाल जितना ट्रंप साहब ने किया है उतना ही
एब्सोल्युटली मस्त साफ करते हैं करते हैं बिल्कुल।
मस्क साहब भी कर रहे थे। ऐसा लग रहा था दीप पहले जिस तरह के इनके ट्वीट्स आते थे, जिस तरह से वो आ, करते थे, ऐसा लगता था वो Twitter के अगेंस्ट में है।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली
आपको याद है एक बार उन्होंने जब Twitter का Stock बड़ा तेजी से गिरा था तब उन्होंने एक ट्वीट डाला था फॉलो सिग्नल।
हाँ <laughs> याद है।
<laughs> तो लोग कंफ्यूज थे कि Tesla की गाड़ियों के लिए वो कह रहे हैं कि गाड़ी अगर आप गाड़ी चलाते हैं तो सिग्नल फॉलो करें या फिर सिग्नल जो ऐप है उससे फॉलो करने की बात कर रहे थे और लोगों ने उसका मतलब सही निकाला।
हम्म जो ऐप है उसके लिए कर रहे हैं।
और अब पता नहीं इन्होंने कब चुपचाप 10 परसेंट नौ परसेंट हिस्सेदारी इकट्ठा कर ली। सो इंटरेस्टिंग है, बट ओवरऑल अमेरिकी बाजारों में तेजी जो बनी है नैस्डैक में ज्यादा IT शेयरों में तेजी बनने की वजह से हुई है। डाउ सौ पॉइंट ऊपर बंद हुआ है। लेकिन हाँ, एक दो चीजें और है जो हमें देखनी जरूरी है अमेरिका में जो कुछ हुई है। पहला, फिर से आ, दो साल की ब्याज दरें दस साल की ब्याज दरों के ऊपर निकलती हुई दिख रही है और आमतौर पर इस तरह के संकेतों को आने वाले समय में मंदी का, आर्थिक धीमापन का संकेत माना जाता है, जो कि एक बहुत अच्छा संकेत नहीं है।
यस हम्म बिल्कुल।
पिछली बार अमेरिकी बाजारों में आपने देखा था जिस दिन 600 पॉइंट की करेक्शन आई थी वो इसी खबर के दम पर आई थी जब ब्याज दरें शॉर्ट टर्म की बढ़ गई, लॉन्ग टर्म की नीचे हो गई।
बिल्कुल सर।
हालांकि कल रिएक्शन नहीं आया, वो अपनी जगह अलग बात है, कल भूल गए।
बिल्कुल, कल तो भूल ही गए इसके बारे में।
वो वही वाली बात है दीप, जब पहली बार ऐसा होता है तो थोड़ा ज्यादा रिएक्शन होता है, शायद दूसरी तीसरी बार में आप ये मानकर चलते हैं। और हर एक इकोनॉमिक एक्टिविटी के दोनों तरफ के पहलू हैं।
जी।
अगर आपका मूड खराब है तो आप मंदी की बात करेंगे कि ये तो ब्याज दरें शॉर्ट टर्म में बढ़ रही है, लॉन्ग टर्म में नीचे है, इसका मतलब मंदी। और दूसरी तरफ अगर आपका मूड अच्छा है, तेजी करनी है, तो इसी खबर को आप कैसे घुमा सकते हो वो मैं बता दूं आपको कि अच्छा इकोनॉमी में मंदीपन के मंदी के संकेत है, धीमापन के संकेत है, तो फिर फेड एग्रेसिवली ब्याज दरें नहीं बढ़ाएगा।
हम्म करेक्ट करेक्ट हम्म
करेक्ट, फेड को भी ग्रोथ तो चाहिए, ऐसा नहीं कि सिर्फ इन्फ्लेशन ही कंट्रोल में करना है, और अगर धीमापन आएगा तो इन्फ्लेशन अपने आप कंट्रोल में आ जाएगा।
एग्जैक्टली
सो आप हर इकोनॉमिक एक्टिविटी को दो तरीके से चाहे जैसे देख सकते हैं, और हम जनरली जैसा मार्केट रिएक्शन देता है वैसा देख लेते हैं। बाकी हर चीज के दो मतलब निकलते हैं, आप बिठाकर दोनों चीज पर आराम से लंबी डिबेट कर सकते हैं और दोनों आपको सही लगेंगे <laughs> या दोनों ही गलत लगेंगे।
एग्जैक्टली हम्म
लेकिन ठीक है, कल ये छोटा एक संकेत था जिस पर हमें, लेकिन इससे बड़ी चीज जो हमारे लिए है, जिस पर नजर रखनी डर नहीं है लेकिन नजर है, वो है कच्चा तेल। फिर से 110 डॉलर के आसपास आया। रशिया पर सैंक्शन बढ़ाने की बात जो अमेरिका कर रहा है और उससे उसके चलते थोड़ी सप्लाई के इश्यूज हो सकते हैं। लेकिन एक चीज और कहना चाहता हूं दीप, और आज स्टैंड में एक बड़ा बदलाव करने जा रहा हूं मैं, आ, वो वो समझना जरूरी है।
यस सर,
अब तक पिछले चार हफ्तों में हमने लगातार एक तीन हफ्तों में लगातार एक ही चीज कही, कच्चे तेल के साथ बाजार को जोड़कर देखिए, करेक्ट, और वो सही हुआ है।
बिल्कुल बिल्कुल, हम्म, एकदम सही है, बिल्कुल बाजार ऊपर गया।
जैसे जैसे कच्चा तेल नीचे आया वैसे वैसे हमारे मार्केट भागे, ठीक है।
यस,
अब कच्चे तेल का वो वन ऑन वन कोरिलेशन मैं कम करने जा रहा हूं यहां से, उसका रीजन बताता हूं।
हम्म, क्यों?
हमारी सबसे बड़ी समस्या क्या है, हम 140 डॉलर का 130 डॉलर का कच्चा तेल अफोर्ड नहीं कर सकते, हम 100 का भी नहीं कर सकते और करना भी नहीं चाहते।
जी, यस, बिल्कुल
तो ऐसे में अगर कच्चा तेल बढ़ता तो हमारी दिक्कत है, घटता है तो हमारे लिए फायदे की बात है।
जी, बिल्कुल,
और ये ट्रेंड बिल्कुल परफेक्ट था। अब आज से हमें जो बदलाव करना वो इसलिए करना है, हम कच्चे तेल की बढ़त पे परेशान तो होंगे लेकिन दुखी होकर रोना धोना नहीं करेंगे। उसका एक रीजन है, रीजन ये कि हमने जो रशिया के साथ सस्ते कच्चे तेल की डील की है, करेक्ट, तो अब हमें भाव से बहुत फर्क नहीं पड़ता, राइट।
हम्म, एग्जैक्टली, हम्म हम्म, सही बात है,
सो डर हमें इस बात का है कि हमें महंगा तेल खरीदना है क्या? अगर हमें महंगा तेल खरीदने के बजाय अगर हमें सस्ता तेल मिल रहा है, हंड्रेड परसेंट फर्क नहीं पड़े ऐसा नहीं है, थोड़ा रहेगा, लेकिन पहले जितना डर कच्चे तेल के बढ़ने पर वो नहीं होगा, पहले जितनी तेजी कच्चे तेल के घटने पे शायद उतनी ना हो।
उतना ही कम हो, एग्जैक्टली,
सो अब थोड़ा कोरिलेशन कम करना, खत्म नहीं करना है कि नहीं मैं तो देखूंगा ही नहीं कच्चा तेल, जाओ आपको जिधर जाना है जाओ, ऐसा नहीं।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन हमें जो एकदम कि 120 हो गया तो हाय तौबा, सौ हो गया तो वाह डांस करना शुरू कर दें, वो चीज से हम थोड़ा संतुलित संयम भरा।
हम्म तो लाइक टू लाइक रिलेशन अब नहीं रहेगा।
एग्जैक्टली ये ये फर्क करना है हमें, ये फर्क करना है।
हम्म हम्म उसका वैसा ओके,
नहीं तो अगर आप बताओ मुझे सात डॉलर कच्चा तेल बढ़ जाए तो मुझे नीचे रहना चाहिए, ऊपर क्यों जाऊं मैं?
करेक्ट, सही बात है।
103 से 110 आ गया ना, तो मैं ऊपर क्यों जाऊं?
हम्म हम्म
करेक्ट, लेकिन मैं जाऊंगा ऊपर, क्योंकि वो जो कच्चे तेल की जो रिस्क है मैंने खत्म तो नहीं किए, कम कर लिए।
समझ
सस्ता कच्चा तेल मैं इंपोर्ट करके कम कर रहा हूं, करेक्ट।
समझ गया, समझ,
इसलिए अब हमें वो रिलेशन को थोड़ा सा कम करना, और ऐसे में कच्चा तेल बहुत गिरेगा तो वैसे तो हमें फायदे की बात है, लेकिन शायद हम उतना सेलिब्रेट ना करें जितना पहले कर रहे थे।
हम्म हम्म करेक्ट
तो ये ये थोड़ा सा बदलाव है स्ट्रेटेजी में जो हमें समझना, क्योंकि तीन हफ्ते तक हमने इस, इसको पूरा एंजॉय किया। मैं कह भी रहा था कि जब तक हमें नया ट्रिगर ना मिले तब तक हम इस ट्रिगर को एंजॉय करेंगे। इस, इसके दम पर हमने मार्केट को बहुत अच्छे से एनालिसिस कर दिया।
करना
अब आगे थोड़ा सा हमें धीमे धीमे बदलाव करके दूसरे ट्रिगर्स पे जाना है, शिफ्ट होना है बस।
तो अब इतना बड़ा ट्रिगर कच्चा तेल हमारे लिए नहीं है।
हाँ, मतलब एकदम हंड्रेड परसेंट कोरिलेशन वाला है।
हाँ,
अब ये समझो ना आप, सिंपल सी चीज बताऊं मैं आपको, इसको और आसान भाषा में बता, चार पांच डॉलर ऊपर नीचे होना कच्चा तेल दिमाग मत लगाओ।
हम्म करेक्ट,
चार पांच डॉलर गिर जाए तो भी बहुत खुश नहीं होना, चार पांच सात डॉलर बढ़ जाए तो बहुत डरना नहीं है। बस इस हिसाब से आप कर लो, एज सिंपल एज that.
अंडरस्टूड, समझ गया सर,
कि जब पाँच सात डॉलर से बड़ा मूव आएगा तो सोचना है कि हमें कितना रिएक्शन है। चार पाँच डॉलर ठीक है, करने दो इसको जो करता है, बस।
समझ गया सर, अंडरस्टूड, ठीक है। अच्छा सर, तेल पर तो ठीक है।